Hi everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मेरी और मेरी पूरी फैमिली की तरफ से आपको और आपकी पूरी फैमिली को दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं। दिवाली में अब बिल्कुल भी टाइम नहीं रह गया है और ऐसे में जो हमारी सबसे बड़ी टेंशन होती है वो ये कि क्या ऐसा बनाया जाए जो बहुत ही फटाफट से बन के भी रेडी हो जाए और काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस भी बन के तैयार हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ दो बहुत ही आसान रेसिपीज़ लेकर आई हूँ जिन्हें बनाना भी आसान है और बहुत ही कम मेहनत में बन करके तैयार भी हो जाती है। आप एक बार इन रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करें और अगर आज की ये रेसिपीज़ आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें और ऐसे ही और मज़ेदार और आसान रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को SCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फटाफट से आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल Restaurant स्टाइल पनीर की सब्ज़ी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले पनीर लिया हुआ है 200 ग्राम्स। यहाँ पे मैंने ये मटर ली हुई है, ये एक्चुअली स्टोर किए हुए मटर थे तो ये मैंने एक कप ले लिया है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे ये टमाटर लिए हुए हैं 3 से 4 बड़े साइज़ के। मसालों में मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच, किचन किंग मसाला एक छोटी चम्मच, काली मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, गरम मसाला एक छोटी चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक छोटी चम्मच ली हुई है, ये ज़्यादा तीखी नहीं होती। इसके अलावा मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता लिया हुआ है, 2 से 3 बड़े चम्मच मूंगफली लिए हुए हैं जिसे मैंने 2 से 3 घंटे के लिए पानी में भिगो के रखा हुआ था। इसके अलावा कुछ लहसुन की कलियाँ हैं, अदरक का टुकड़ा है 2 इंच, एक बड़े साइज़ का प्याज था, इसके अलावा जीरा है, सूखी लाल मिर्च है, साथ ही में हींग है, इसके अलावा नमक है स्वाद अनुसार और यहाँ पे तेल है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक कढ़ाई लिया हुआ है और इसमें मैं सबसे पहले ऑयल ऐड कर रही हूँ। लगभग 2 से 3 बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर दिया है। सबसे पहले हमें क्या करना है कि जो हमारे पनीर के क्यूब्स हैं उन्हें हमें फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, बस शैलो फ्राई ही कर रहे हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप मार्केट वाला, घर वाला जो भी पनीर आपके पास है वो आप यूज़ कर सकते हैं। एक एक करके पनीर के क्यूब्स को रख देंगे। मेरे ज़्यादा नहीं है तो मैं एक ही बार में इन्हें फ्राई कर रही हूँ। अगर आपके ज़्यादा हैं तो आप इन्हें 2 बैचेस में करें। अगर एक ही बार में बहुत ज़्यादा फिल कर देंगे और अगर वो फ्राई करने वक्त टूट गए तो सब्जी में मज़ा नहीं आएगा। तो बस मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से गोल्डन होने तक भून लिया है। तो बस अब हम क्या करेंगे कि इसे फटाफट से निकाल करके साइड कर लेंगे। नेक्स्ट मैंने वापस से वही कढ़ाई ली है जिसमें मैं वापस से ऑयल ऐड कर रही हूँ। लगभग 2 चम्मच मैंने इसमें ऑयल और ऐड कर दिया है। सबसे पहले मैं इसमें ये सूखी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, एक लाल मिर्च है, इसके अलावा जीरा ऐड कर दिया है, तेज़पत्ता मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ और बस इसे हल्का सा क्रैकल होने देंगे। इसके बाद मैं इसमें अदरक, लहसुन और प्याज जो हमारा है उसे मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने इन्हें बारीक चॉप नहीं किया हुआ है क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है इसलिए। तो मैंने यहाँ पर इसे थोड़ा रफली ही चॉप्ड कर लिया है और इसे हमें बस थोड़ा सा भून लेना है जब तक अदरक, लहसुन, प्याज अच्छे से पक ना जाए, इनका जो कच्चापन है वो अच्छी तरह से निकल ना जाए।
साथ ही मैं इसी टाइम पे मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ टमाटर, ताकि टमाटर भी अच्छे से पक जाए। थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर देंगे और बस इसे हमें अच्छे से भून लेना है जब तक ये सारी चीज़ें जो है वो अच्छी तरह से पक ना जाए। तो मैंने यहाँ पर इसका ढक्कन लगा दिया है। मैंने इसे ढक करके अच्छी तरह से भून लिया है और आप देख सकते हैं सारी चीज़ें आपस में अच्छे से भून चुकी हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे निकाल करके हमें हल्का सा ठंडा कर लेना है, क्योंकि हमें इसे गर्म से पेस्ट बना करके तैयार नहीं करना है। तो मैंने इस मिश्रण को थोड़ा सा ठंडा कर लिया और अब हमें इसे ग्राइंड करना है। तो मैं इसे एक जार में ऐड कर दे रही हूँ। यहाँ पे मेरा ज़्यादा नहीं है तो मैं इसे एक ही बैच में ग्राइंड कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और ये हमारा पेस्ट बन करके हो चुका है तैयार। इसे हम साइड कर देते हैं और फटाफट से नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ आएंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई लिया हुआ है और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑयल। बस एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड किया है। अब हम मसालों को भुनने वाले हैं। इसमें मैं सबसे पहले हींग ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर एक चुटकी हींग लिया हुआ है। थोड़ा सा मैंने जीरा ऐड कर दिया, इसके अलावा तेज़पत्ता ऐड कर दिया। इसे हल्का सा क्रैकल होने देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पेस्ट जो अभी हमने बना करके तैयार किया हुआ था। इस पेस्ट को हमें इसमें डाल देना है और इसे हमें इसमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है। मैंने इसे थोड़ी देर के लिए भून लिया है, ज़्यादा नहीं भूना है, बस दो से तीन मिनट के लिए। और इसके बाद जो हमने मसाले लिए हुए थे सारे मसाले हमें इसमें ऐड कर देना है। यहाँ पर मैंने ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर दिया। नमक इसमें ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें, क्योंकि जब टमाटर वगैरह भून रहे थे उस वक्त भी हमने इसमें नमक ऐड किया था। फ्रेंड्स, यहाँ पर ना मैंने लाल मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च दोनों ही ऐड किया है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से क्या होता है कि इसका रंग काफ़ी अच्छा आता है, इससे तीखेपन में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आप अपने अनुसार तीखा एडजस्ट कर लें, ज़्यादा कम जैसा आपको पसंद है। मसालों को मैंने थोड़ी देर के लिए भून लिया। इस टाइम पे मैं इसमें ये मटर ऐड कर रही हूँ। मेरे पास ये स्टोर किए हुए मटर थे तो मैंने ये ले लिया है। इसमें काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपके पास भी स्टोर किए हुए मटर है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक से दो मिनट के लिए मैंने इसे भुना और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मूंगफली का पेस्ट। यहाँ पे जैसा कि मैंने कहा मूंगफली को मैंने दो से तीन घंटे के लिए पानी में भिगोया हुआ था। इसके बाद मैंने इसका छिलका हटा दिया और इसका पेस्ट बना लिया। फ्रेंड्स, वैसे तो इसमें काजू का इस्तेमाल किया जाता है, आप इसमें काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अगर आपके पास काजू अवेलेबल नहीं है या फिर अगर आपको पसंद नहीं है काजू तो आप मूंगफली का इस्तेमाल कर सकते हैं। मूंगफली से भी इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मूंगफली का पेस्ट डाल करके इसे ढक करके लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे अच्छे से भुनेंगे। हम इसे जितने अच्छे से भुनेंगे उतना अच्छा इसका टेस्ट होता है। तो यहाँ पे इसे बस अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मलाई। फ्रेंड्स, एक्चुअली ये सब ऐड करने से क्या होता है ना कि जो हमारी सब्जी की ग्रेवी बनती है वो काफ़ी अच्छी क्रीमी बन करके तैयार होती है। यहाँ पर अगर आप चाहें तो फुल क्रीम मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना ये जो नॉर्मल दूध के ऊपर मलाई आती है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मैंने वही ले लिया है लगभग दो बड़े चम्मच और उसे मैंने इसमें ऐड करके और थोड़ी देर के लिए भून लिया। बस जब ये अच्छी तरह से भुन जाएगा इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई किए हुए पनीर के क्यूब्स। पनीर को ऐड कर देने के बाद भी इसे अच्छे से मिलाएंगे और इसे हमें अच्छे से भून लेना है ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से भुन जाए। इसका फ्लेम हम लो टू मीडियम ही रखेंगे और इसे ढक करके थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे, ज़्यादा नहीं चार से पाँच मिनट के लिए।
चार से पाँच मिनट अच्छे से भून लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी इसकी ग्रेवी को एडजस्ट करने के लिए। आप अपने अनुसार इसमें पानी ऐड कर दें। तो मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है, मैं इसमें ज़्यादा ग्रेवी नहीं रख रही हूँ। अब बस इसे अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे हमें ढक करके ना थोड़ी देर के लिए पकाना है, जब तक इसमें अच्छे से बॉईल आना शुरू ना हो जाए। तो मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है और अब हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही थोड़ी देर के लिए बॉईल होने देना है। तो ये हमारी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस matar paneer बन करके हो चुकी है तैयार। फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगती है, काफ़ी अच्छी स्मेल आ रही है और बहुत ही फटाफट से ना बन करके तैयार भी हो जाती है। आप इसके साथ फटाफट से पूड़ियाँ बना लें और आप इसे आराम से इंजॉय कर सकते हैं, या फिर अगर आप राइस वगैरह बना रहे तो भी आप उसके साथ इंजॉय कर सकते हैं। बस लास्ट में इसमें कटी हुई हरी धनिया ऐड करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और जो भी आपने बनाया है उसके साथ इसे गर्मा गर्म सर्व करें। इसे खा करके आपकी पूरी फैमिली और आपके घर में जो भी गेस्ट आएंगे वो सभी खुश हो जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगते हैं। तो ये तो हमारी रेसिपी हो गई। अब हम फटाफट से चलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। तो नेक्स्ट मैं बनाने जा रही हूँ मटर के छोले। फ्रेंड्स, आज हम इसे pressure cooker में बनाएंगे, बिल्कुल ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाती है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले ये मटर लिए हुए हैं, ये जो सूखे मटर मिलते हैं मार्केट में वो वाले मैंने लिए हुए 400 ग्राम्स, जिसे मैंने लगभग 8 से 9 घंटे के लिए पानी में भिगो करके रखा हुआ था। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट के लिए भी सोक कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले एक pressure cooker लिया हुआ है, तो इसमें मैं सबसे पहले ऐड कर रही हूँ ऑयल। लगभग 4 से 5 चम्मच मैंने इसमें ऑयल ऐड कर दिया है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा, मैंने इसमें ज़रा सा हींग, ज़रा सा मैंने जीरा, एक मैंने सूखी लाल मिर्च ऐड कर दी। इसके अलावा तेज़पत्ता, दालचीनी 2 से 3 ऐड कर दिया। आपके पास जो भी गरम मसाले हों आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे मैंने बारीक कट किया हुआ है, उसे मैंने इसमें ऐड कर दिया। इसे बस हल्का सा भुनेंगे। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, ये मैंने आधा चम्मच ऐड कर दिया है। अब बस इसे भून लेंगे जब तक इसका कच्चापन अच्छे से निकल ना जाए। जब प्याज, अदरक और लहसुन अच्छे से पक जाए, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस हल्का सा गोल्डन होने तक इसे भुनना है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटो प्यूरी। यहाँ पे मैंने 2 से 3 मीडियम साइज़ के टमाटर थे जिसका मैंने पेस्ट बना करके यूज़ किया। बस अब हम क्या करेंगे कि टमाटर को हल्का सा भून लेंगे और जब टमाटर पक जाएंगे इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले। मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, धनिया पाउडर 1 छोटी चम्मच, जीरा पाउडर 1 छोटी चम्मच, काली मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच ऐड कर रही हूँ, गरम मसाला यहाँ पे 1 छोटी चम्मच ऐड कर रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच ऐड कर रही हूँ, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 छोटी चम्मच ऐड कर रही हूँ। ये ज़्यादा तीखी नहीं होती, बस इसे रंग काफ़ी अच्छा आता है। वैसे तीखा आप अपने अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं, आप ज़्यादा कम जैसा आप बनाना चाहते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक आप टोटली अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर दें, ज़्यादा या कम। बस इसे अच्छे से मिला देंगे। फ्लेम हमारा लो टू मीडियम ही रहेगा, वरना मसाले हमारे अचानक से जल सकते हैं। तो यहाँ पे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे अच्छे से भून लेंगे। और अब हमारे मसाले से काफ़ी अच्छी स्मेल आ रही है, काफ़ी अच्छे से ये भुन चुका है। तो इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे मटर।
जो हमने भिगो करके रखा हुआ था। अब मटर डाल देंगे इसमें और मटर डाल करके इसे हमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है ताकि जितने भी फ्लेवर्स है टमाटर का, मसाला का, इसके अलावा प्याज वगैरह सभी के फ्लेवर्स को ये अच्छे से ले ले। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर इसे अच्छी तरह से भून लिया है, सारे फ्लेवर्स इसने अच्छी तरह से ले लिए हैं। तो अब हम ऐड करेंगे इसमें पानी। तो मैं यहाँ पर दो कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपने अनुसार पानी इसमें एडजस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा या कम। और अब हमें इसका ढक्कन लगा देना है और इसे हमें सात से आठ प्रेशर आने तक अच्छे से पकाना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने जो मटर का इस्तेमाल किया है उसे हमने सिर्फ पानी में सोक करके रखा हुआ था, उसे हमने बॉईल नहीं किया हुआ था, इसलिए हमें इसे सात से आठ प्रेशर आने तक पकाना होगा। बट अगर आप बॉईल किए हुए मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप बस इसे चार से पाँच प्रेशर आने तक पका लें और बस इसके बाद उसका प्रेशर खत्म होने तक वेट करें और इसे गर्मा गर्म निकाल के सर्व करें। इसे भी आप पूड़ियों के साथ या फिर जो भी आप राइस वगैरह भी बना रहे हैं तो उसके साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है। तो ये हमारी आज की दोनों रेसिपीज़ कंप्लीट होती हैं। आप इनमें से कौन सी रेसिपीज़ ट्राई करने वाले हैं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आज की रेसिपीज़ आपको पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। Thank you so much for watching this video. Stay happy, stay healthy and stay connected and happy Diwali to all of you.